अपने विज्ञान का सेंटअप परीक्षा देकर के आ चुके हैं, लेकिन उसका सही उत्तर क्या होगा यह जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि बिहार बोर्ड ने पहले ही बता दिया है कि जैसा प्रश्न सेंटअप परीक्षा में रहेगा वैसा ही प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा, यानी कि फाइनल परीक्षा में पूछा जाएगा। तो यह जानना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि सही उत्तर क्या होगा। और इस क्वेश्चन पेपर को आप कहीं गुम मत कर दीजिएगा, कहीं पर फेंक मत दीजिएगा। इसे आप परीक्षा देने से पहले यानी कि फाइनल परीक्षा से पहले आप जरूर एक बार पढ़ करके जाइएगा। हमारी पूरी विश्वास है कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें प्रश्न रह सकती है इस क्वेश्चन पेपर से, तो आप फेंकिएगा मत, पढ़ करके जरूर जाइएगा। आइए फटाफट जान लेते हैं कि इसका बिल्कुल सही उत्तर क्या है, क्योंकि बहुत सारे जो है यह गलत भी आंसर चढ़ा दिया जाता है कई जगह भी। चलिए, तो गलती हो जाती है कभी कभी, एक दो गलती होती है तो कोई बात नहीं होता, लेकिन ज़्यादातर गलती अगर हो जाए तो ये बहुत ज़्यादा परेशानी की बात हो जाती है। चलिए, तो अड़तालीस प्रश्न है, अड़तालीस प्रश्न में आपको चालीस प्रश्न का जवाब देना होता है साइंस में। तो ये बात करते हैं, और ये हमारा सेट नंबर ए है, तो देखते हैं सेट नंबर ए क्या क्या कह रहा है। लेकिन उसके पहले अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए कर लीजिए, क्योंकि बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो जल्दी से आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, तभी आपको आगे से क्लास मिल पाएगी। टेस्ट वगैरह हर चीज़ मिलती है, मॉडल पेपर, चैप्टर वाइज तैयारी, हर चीज़ आपको हमारे इस चैनल पर मिल रही है, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव हर चीज़ मिल रही है। और अभी तक हमारा ऐप नहीं डाउनलोड किया है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। आइए जानते हैं इसका बिल्कुल सही उत्तर क्या हो जाएगा। तो चलिए, ये सेट नंबर ए था, तो ए नंबर में सबसे पहला जो प्रश्न पूछा जा रहा है वह प्रश्न कह रहा है कि प्रतिबिंब का आकार हमेशा वस्तु के आकार से छोटा होता है, किसमें होता है? उत्तल दर्पण, अवतल दर्पण, समतल दर्पण या उत्तल लेंस में। तो देखिए अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण में होता है, यानी कि उत्तल दर्पण आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। ठीक है, जो भी आपका सेट होगा उसे मिला लीजिएगा, क्वेश्चन एक ही रहता है, केवल इधर उधर क्वेश्चन का नंबरिंग रहता है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन लेंस में मुख्य फोकस बिंदु की संख्या होती है। मतलब देखिए इसमें कितनी पूछनी चाहिए, थोड़ी सी यहाँ पे हमको लग रहा है कि गड़बड़ दिया है, कोई बात नहीं है। चलिए यहाँ पे इसकी हो जाएगी दो होती है, कितनी होती है? दो होती है, दो फोकस फोकस बिंदु की संख्या होती है। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है वह प्रश्न देखिए कह रहा है प्रश्न कि जिससे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है वह पदार्थ होता है। देखिए जिससे विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है उसे हम क्या कहते हैं? कुचालक कहते हैं, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो देखिए अगला प्रश्न कह रहा है, ये थोड़ा साफ नहीं है क्योंकि स्टूडेंट जो क्वेश्चन भेजे हैं वो थोड़ा सा साफ नहीं भेजे होंगे, जिसके कारण ये सब परेशानी हो रही है। थोड़ा सा हम पढ़ करके सुना देते हैं कि श्वेत प्रकाश में कितने वर्ण यानी यानी कि रंग होते हैं, कितने रंग होते हैं श्वेत में। तो श्वेत प्रकाश में जो होते हैं वह सात रंग होते हैं, तो सात पे टिक कर लीजिएगा, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा। अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। तो देखिए अगला नंबर जो प्रश्न है वो प्रश्न कह रहा है कि घटपड़ी घटपड़ी एक उदाहरण है। घटपड़ी जो है वह किसका एक उदाहरण है, इसको बताना है। तो देखिए घटपड़ी जो है ये वह एक उदाहरण है आपको कीटभक्षी कीटभक्षी पादप का, यानी कि ऑप्शन जो होगा वह ए आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कीटभक्षी हो जाएगा। याद करके रखिएगा, यही सारी प्रश्न आपकी एग्जाम में पूछी जाती है। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जितना ज़्यादा आपसे हो सकता है उतना ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं वह दस साल से मेहनत करते रहते, मतलब पूरे साल तो एक साल मेहनत करते हैं, लेकिन पढ़ाई वो दस साल से किए रहते हैं और यही उनका रहता है परीक्षा जो कि वो अच्छा कर पाते हैं और उनका नाम रोशन हो पाता है। तो प्लीज़ उनका मदद जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा। तो अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन जंतु चमड़ी एवं फेफड़ा दोनों में से सांस ले सकते हैं। तो देखिए ये मेढक जो होता है वो मेढक जो होता है सांस ले, क्योंकि मेढक को उभयचर कहा जाता है। आपको तो पता है कि जल में भी रह सकते हैं, जल के बाहर भी रह सकते हैं। तो आपकी इसका आंसर ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर हो जाएगा। चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि लाल रक्त कोशिका में लाल वर्णक होता है। जो लाल रक्त कोशिका में लाल जो वर्णक होता है किसे कहते हैं, हीमो-, हीमोग्लोबिन कहते हैं, क्योंकि हीमोग्लोबिन के कारण ही रक्त क्या होता है, लाल होता है। अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न का है, बहुत ही काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार पूछा गया और इस साल भी देखिए पूछ लिया गया सेंटर परीक्षा में कि नेफ्रॉन पाया जाता है। नेफ्रॉन जो है कहाँ पाया जाता है बाबू, तो वृक्क में पाया जाता है, यानी कि ऑप्शन ए होगा इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, नेफ्रॉन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया को किस तरह से व्यक्त किया जाता है। देखिए रासायनिक अभिक्रिया जो होती है उसे समीकरण के द्वारा व्यक्त करते हैं, तो रासायनिक समीकरणों के द्वारा इसका उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी नंबर होगा। ध्यान से आप इसका आंसर याद कर लीजिएगा कि क्या होगा, रासायनिक समीकरणों के द्वारा होगा, समीकरणों के द्वारा होगा, यानी कि ऑप्शन सी होगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए कई जगह जो कि गलत आंसर भी चढ़ा दिया जाता है, तो थोड़ा सा आप लोग सावधान रहिएगा इस चीज़ को लेकर के, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, क्योंकि जल्दी जल्दी के चक्कर में कर देते हैं सभी लोग, सभी लोग से हो जाता है। चलिए उसके लिए हम कुछ किसी का शिकायत नहीं करें, लेकिन फिर भी अब मतलब एक से दो गलती होता है तो उसका तो चलता है, लेकिन कई जगह देखते हैं हम लोग कि बहुत सारे आंसर गलती चढ़ा देते हैं, तो ऐसे स्टूडेंट को प्रॉब्लम होती है, समस्या होती है। चलिए अगला प्रश्न है कि सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक सूत्र क्या होता है। ये जितने भी प्रश्न पूछा गया है ना बाबू, हमने आपको काफ़ी प्रश्न आपको पहले ही बता दिया है। जब हम तैयारी करा रहे हैं तो सभी प्रश्न आपको बता दिया, इसलिए हम कहते हैं हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं, नहीं आप वीडियो देख रहे हैं, समझिएगा बाद में बहुत पछताना पड़ेगा आपको। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी एक भी हमारी वीडियो आती है सभी वीडियो आपको वॉच करनी होगी, सभी वीडियो को देखनी होगी ध्यानपूर्वक और ऐप से तैयारी करनी होगी। ओके चलिए, तो कह रहा प्रश्न कि सल्फ्यूरिक अम्ल का आणविक सूत्र जो होता है क्या होता है। देखिए H two S O four होता है, यानी कि क्या हो जाएगा ऑप्शन बी नंबर आंसर जो हो जाएगा कि H two S O four होता है सल्फ्यूरिक अम्ल का। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न कह रहा है कि बहुत ही शानदार प्रश्न कई बार पूछा गया था आपके एग्जाम में कि हेमेटाइट निम्नलिखित में से किस धातु का अयस्क होता है। देखिए हेमेटाइट जो होता है वो आपका एक आयरन का होता है, यानी कि लोहा का होता है। देखिए यहाँ पे आयरन ऑप्शन दिया गया है, कहीं पे लोहा दे दिया जाएगा तो उससे भी आप ध्यान करके रखिएगा। क्या होगा, आयरन होगा, यानी कि ऑप्शन ए होगा बिल्कुल सही उत्तर। अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न कह रहा है कि C S three C L का I U P S C name क्या होता है, I U P S C name क्या होता है, इसके बारे में पूछ रहा है। तो देखिए सी एस थ्री से मीथेन होता है और, और सी एल से क्लोरीन होता है, यानी कि क्लोरोमेथेन हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी नंबर सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि विद्युत परिपथ में विद्युत फ्यूज किस सिद्धांत पर कार्य करती है। विद्युत परिपथ में विद्युत जो फ्यूज है किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो ऊष्मीय सिद्धांत पर यह कार्य करती है। लेकिन विद्युत घंटी की बात करते हैं तो चुंबकीय पर कार्य करती है, लेकिन विद्युत फ्यूज ऊष्मीय पर कार्य करती है, यानी कि ऑप्शन ए नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला प्रश्न काफी इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है कि चुंबकीय क्षेत्र का एसआई मात्रक क्या होता है। देखिए चुंबकीय क्षेत्र का जो एसआई मात्रक होता है वह टेस्ला होता है। क्या होता है, टेस्ला होता है, यानी कि ऑप्शन ए नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ध्यान रहे। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि ईंधन का उदाहरण, मतलब ईंधन इनमें से कौन है, लकड़ी है, सीएनजी है, एलपीजी है, इनमें से सभी। तो देखिए इसमें से सभी हो जाएगा, क्योंकि आ, इसका सब आ, सब लोग हम लकड़ी एलपीजी का उपयोग तो करते ही रहते हैं, घर में तो एलपीजी का उपयोग होता ही है, तो इसका क्या हो जाएगा, डी नंबर इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि इनमें से सभी। चलिए अगला प्रश्न कह रहा है, देखिए ये पेज जो था ना वो बहुत अच्छे से स्टूडेंट भेजे हुए थे तो कि क्लियर आ रहा है, इसमें कोई परेशानी नहीं है। तो अच्छे से अगर भेजते हैं तो हम अच्छे से बना करके आपको दे देंगे आंसर, ठीक है। चलिए अगला जो प्रश्न कह रहा है कि प्रति प्रतिबिंब की प्रकृति होती है। देखिए प्रतिबिंब की प्रकृति जो होती है वो कैसी होती है, देखिए तो कुछ में प-, दो प्रकार के प्रतिबिंब होता है, एक होता है वास्तविक प्रतिबिंब, एक होता है आभासी प्रतिबिंब। तो वास्तविक प्रतिबिंब तो वास्तविक को जो होता है वो उसमें, अ, बनता है और एक में काल्पनिक होती है तो काल्पनिक प्रतिबिंब भी बनता है, यानी कि दोनों प्रतिबिंब बनती है, यानी कि ऑप्शन सी नंबर बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न कह रहा है कि कोशिका में युग्मकों, अ, युग, युग्मकों के संलयन की, की परिणति कहलाती है, मतलब कि ये दोनों के संयोजन से क्या बनता है, देखिए जाइगोट बनता है, ठीक है, क्या बनता है, जाइगोट बनता है। और इसके पिछले मतलब एक दिन शायद पहले हम भी क्लास लिए थे, उसमें भी आपको इस प्रश्न को हम बताए हुए थे इसके पहले वाले क्लास में, है ना। तो क्या हो जाएगा, जाइगोट हो जाएगा। चलिए तो इसमें से जो भी क्वेश्चन है, बहुत सारा हम क्वेश्चन आपको बता दिए हैं, परेशानी होगी, इसलिए कहते हैं ना हम कि जितना भी प्रश्न हम बताएंगे ना वो एग्जाम्स में आएगा ही, बाहर उससे नहीं पूछा जाएगा जो हम बता देंगे उसे, क्योंकि बहुत सारे निचोड़ के साथ हम बताते हैं, क्वेश्चन पेपर लेकर के, मॉडल पेपर लेकर के, बुक को लेकर के, एनसीईआरटी बुक हो, कोई भी बुक हो, उसको लेकर के पूरे निचोड़ निकाल करके तब बताते हैं। भले ही वीडियो लेट से आए लेकिन हंड्रेड परसेंट सही जानकारी हो और वही प्रश्न आए जो, अ, वही प्रश्न, अ, प्रश्न पढ़े आप जो एग्जाम में पूछे जाए। चलिए अगला जो प्रश्न कह रहा है कि मेंडल के द्विसंकरण संक्रमण का लक्षण प्रारूपी अनुपात निम्नलिखित में से कौन है। तो देखिए वह, वह किए थे थ्री अनुपात थ्री अनुपात वन के, यानी कि, अ, नौ, अ, जो ratio three ratio, अ, थ्री रेशियो वन के किए थे, यानी कि ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए आगे, आगे बा-, आगे बात जो है बात करते हैं, आगे जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन कह रहा है कि ओजोन क्या है। देखिए ओजोन के लिए बहुत सारे बच्चे जो है कंफ्यूज थे कि इनमें से क्या सही उत्तर हो गया, क्या अ, इनमें से सभी तो आंसर नहीं हो जाएगा, ऑप्शन डी नंबर। तो देखिए हमारे अनुसार से देखिए इसको हम लोग ओ थ्री कहते हैं, तो ऑक्सीजन के, अ, ये, अ, ऑक्सीजन बोल रहे हैं, ये ओजोन है, तो ओजोन में यहाँ पे वायु है, तो यहाँ पे देखिए वायु होनी चाहिए, यानी कि ऑप्शन देखिए इसका ए नंबर ही सही होगा उत्तर, ठीक है, ए नंबर होगा। लेकिन इसमें अगर आपको कोई परेशानी हो रही हो तो एक बार अच्छे से चेक कर लीजिएगा, हम ये आपको कह देंगे। लेकिन मेरे अनुसार जिसका आंसर होना चाहिए वो गैस ही होनी चाहिए, यानी कि ओजोन जो है वह गैस है, क्योंकि हम भी पढ़े हुए थे, आपकी ही बुक से पढ़े हुए हैं और देखे हुए हैं, उसमें, उसमें भी गैस ही लिखा हुआ है, तो एक बार आप अच्छे से चेक कर लीजिएगा। वैसे इसका सही उत्तर गैस ही होगा। ओके चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए तो अगला जो प्रश्न दिया गया वो प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा घटक हमारे शरीर के लिए आवश्यक होता है। तो देखिए कौन सा घटक, विटामिन, खनिज, पोषक तत्व, इनमें से सभी। तो देखिए हमारे शरीर में ये सभी चीज़ की आवश्यकता होती है, सभी चीज़ हमारे लिए आवश्यक होते हैं। तो देखिए इसका उत्तर जो जाएगा बस सभी हो जाएगा, यानी कि इनमें से सभी हो जाएगा। ओके चलिए आगे बात करते हैं अगले। देखिए इस प्रश्न में आपको थोड़ी सी कंफ्यूज होगी तो आप मिला लीजिएगा जरूर, हमारे अनुसार तो गैस होनी चाहिए, लेकिन इनमें से सभी भी दिया गया है, तो एक बार अच्छे से आप चेक कर लीजिएगा। मैं आपसे बार बार ये कह रहा हूँ, मैं अपना, आ, ये रिक्वेस्ट, आ, मतलब कि एक्सेप्ट कर रहे हैं हम, हम, हम इस चीज़ को कंफर्म नहीं कह सकते हैं इस चीज़ को लेकर के हम, क्योंकि इसे गैस भी कह सकते हैं आप, और निलंबन कोलाइड तो हमारे अनुसार नहीं कहा जा सकता है, लेकिन फिर भी आप चेक कर लीजिएगा अच्छे से, क्योंकि जल्दी के चक्कर में हम बना रहे हैं, लेकिन फिर भी गलती नहीं है, हमारे अनुसार तो सही होनी चाहिए, लेकिन उसको थोड़ी सी आप देख लीजिएगा ज़रूर, ठीक है, प्लीज़। तो इसके लिए आप नहीं कुछ कहिएगा कि हाँ ऐसा हुआ वैसा हुआ, बहुत सारे बच्चे हैं क्योंकि गलत, क्योंकि उन लोगों को मन में भ्रम बैठा रहता है कि सभी जो लोग हैं गलती बताते हैं रहते हैं यूट्यूब पे। नहीं, ऐसा नहीं होता बाबू, कोई ना कोई तो ज़रूर सही बताते हैं और प्रयास जो रहता है सबको अच्छा ही करने का। मेरा तो प्रयास है कि हम आपके लिए बेहतर कर सकें। चलिए अगला प्रश्न है, फिर बातें करते रहेंगे आपसे, थोड़ा मज़ा भी आती है बातें करते रहते हैं। तो कर, प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन ऑक्सीकारक है। देखिए इसमें से ऑक्सीकारक कौन है, तो ऑक्सीकारक की बात करें जिसमें ऑक्सीजन हो, है ना, तो ऑक्सीजन किसमें है, आपका ऑप्शन बी में, यानी कि ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला नंबर प्रश्न कह रहा है कि अष्टक का नियम किनके द्वारा दिया गया था। अष्टक का जो नियम था, देखिए अष्टक का जो नियम दिया गया था वह मेंडलीव के दिया, के द्वारा दिया गया था। किसके, मेंडलीव के द्वारा, यानी कि ऑप्शन सी नंबर आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके, चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में किसके द्वारा जल की अस्थायी कठोरता को कम कर दिया जाता है। जल की अस्थायी कठोरता का मतलब हो गया वह जो कठोर होती है उसको हम लोग, जैसे कि मान लीजिए आप ये देखें ना, जब आप सर्फ लेते हैं, सर्फ लेकर के कपड़े को जब धोने जाते हैं तो वो जो पानी होता है वह मुलायम थोड़ा सा लगने लगता है, बहुत मज़ा आता है वैसे। तो वही आपको क्या करता है, धोने का सोडा करता है, यानी धोवन सोडा करता है। यानी कि इसका सूत्र क्या होता है, सूत्र याद कर लीजिएगा कि N A two C O three point ten H two होता है, into ten H two, N A two C O three आपको बता देते हैं, इंटू टेन एच टू होता है, एच टू ओ होता है। तो इसे याद करके रखिएगा, आपको आपकी एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। चलिए अगले प्रश्न की बात करते हैं। देखिए तो अगला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ कौन सी है, तो देखिए हीरा जो है ना वो सबसे कठोर प्राकृतिक पदार्थ है। बहुत ही आसान क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था और ऐसा ही आसान क्वेश्चन आपके बोर्ड एग्जाम में भी पूछा जाएगा। और आपको कई दिनों से हम कह रहे हैं कि देखिए ज़्यादा वास्ट क्वेश्चन नहीं पूछा जाता, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन पूछा जाता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न कह रहा है कि ए और बी का समतुल्य प्रतिरोध जो होगा वह क्या होगा, इसका प्रतिरोध क्या होगा। तो देखिए इसका प्रतिरोध की यदि बात करते हैं तो प्रतिरोध जो होगा वह क्या हो जाएगा, दो होगा इसका। जब इसे सॉल्व कीजिएगा, सॉल्व कीजिएगा तो दो निकल कर चलाएगा। वैसे तो हम आपको जो पढ़ा रहे हैं तो सारी चीज़ें आपको क्लियर कर देंगे। चलिए आगे बात करते हैं, क्योंकि वन बटा आर वन होता है तो उसको जब पलटिएगा तो हो जाएगा क्या चीज़, फोर बटा टू, टू बटा फोर आएगा तो उसको पलट दीजिएगा तो फोर बटा टू हो जाएगा, कटेगा तो दो आ जाएगा। फिलहाल चलिए आगे बात करते हैं। प्रश्न कह रहा है कि घरेलू विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की आवृत्ति जो होती है वह कितनी होती है। देखिए घरेलू विद्युत परिपथ में विद्युत धारा की आवृत्ति, देखिए आवृत्ति की बात करते हो, वैसे आमतौर पर आवृत्ति की बात करते हो पचास हर्ट्ज ही होती है। कितनी हर्ट्ज होती है, पचास हर्ट्ज ही होती है। लेकिन लेकिन यहाँ पे 50 हर्ट्ज जो है वो नहीं दिया गया है, आपको यहाँ पे जो दिया गया वह 60 हर्ट्ज दिया गया है, तो 60 हर्ट्ज इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन जो होगा वह क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। तो अब अगला नंबर जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि कांच का अपवर्तनांक किस रंग के लिए सर्वाधिक होता है। देखिए कांच का अपवर्तनांक पूछ रहा है, ध्यान से समझिएगा, बहुत बच्चे हैं जिसमें लाल पे टिक कर दिए होंगे तो लाल नहीं होगा, बैगनी होगा, ऑप्शन बी नंबर सही होगा। कह रहा है कि कांच का अपवर्तनांक किस रंग के लिए सर्वाधिक होता है, तो बैगनी के यहाँ पे उत्तर होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि आराम में सामान्यतः वयस्क मनुष्य का श्वसन दर प्रति मिनट कितना होता है। ये देखिए ये क्वेश्चन जो दिया गया है ना, ये थोड़ा हट के दिया गया है, क्योंकि आ, ये देखिए स्वस्थ मनुष्य के लिए कह रहा है और वयस्क मतलब कि ये आराम करने वाले मनुष्य और वयस्क कह रहा है, यानी कि नौजवान पुरुष हो और वह आराम कर रहे हैं, उस स्थिति में इसका जो है वह श्वसन दर जो होती है वह प्रति मिनट कितनी होनी चाहिए। तो आमतौर पे देखिए आप 21 तक जाती है, लेकिन यहाँ पे 21 से लेकर के 24 दिया गया है, तो ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे देखिए 15 से लेकर के 18 ही होगा, यानी कि ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही उत्तर होना चाहिए। क्या होगा? 15 से लेकर के 18 इसका ऑप्शन बी होना चाहिए। चलिए, और बी ही होगा इसका उत्तर, इसमें आपको कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। 15 से 18 ही होगा अगर कोई वयस्क मनुष्य है और आराम कर रहा है उस स्थिति में 15 से 18 होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। देखिए ये भी पेज बहुत बढ़िया से आ, ये लिया गया था ताकि इसका देखिए बहुत फ्रेश आया है। कह रहा है प्रश्न कि निम्नलिखित जीव में परिसंचरण तंत्र नहीं होता। देखिए किसमें परिसंचरण तंत्र होता ही नहीं है, तो देखिए आपको बता दें हाइड्रा जो होता है ना, हाइड्रा, उसमें परिसंचरण तंत्र नहीं होता है, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा। अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो अगला जो प्रश्न कह रहा है कि रेजिन एवं गोंद कहाँ पे संचित रहता है। जो रेजिन और गोंद रहता है ना वह कहाँ पे संचित रहता है, तो याद करके रखिएगा पुराने जाइलम में संचित रहता है। कहाँ संचित रहता है? तो पुराने जाइलम में। जाइलम में तो संचित रहता है लेकिन पुराने वाले जाइलम में संचित रहता है, तो इसको आप सही से आप टिक किए होंगे। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन अनैच्छिक क्रिया नहीं है। देखिए अनैच्छिक क्रिया का मतलब आप समझ लीजिए कि जो हम लोग अपने से मतलब उसे रोक ना सके, ठीक है, सॉरी <laughs> अनैच्छिक क्रिया का मतलब उसे हम रोक सकते हैं, ठीक है, सॉरी अनैच्छिक क्रिया क्रिया नहीं है, यानी कि ऐच्छिक क्रिया। ऐच्छिक क्रिया का मतलब हो गया कि हम जिसे रोक सके, है ना, अपने से, और अनैच्छिक क्रिया का मतलब हो गया जिसे हम नहीं रोक सके। तो देखिए उल्टी करना, उल्टी करना आप रोक सकते हैं, नहीं रोक सकते हैं। जब उल्टी आ जाएगा तो आएगा ही, रुक नहीं सकता, भले ही आप किसी दूसरे प्रतिरोध का काम करते हैं, यानी कि आप दावा लेते हैं तभी रुकेगा, उसके पहले आपके बस का तो है नहीं। और लार निकलना, अगर लार लार जो है आता है मुंह में, तो मुंह में जब लार आता है तो उसे आप कैसे रोकिएगा, वो तो आता है तो आएगा ही, उसे भी नहीं। और हृदय का धड़कना, हृदय का धड़कना जब आप बंद कर देगा तो आप भी चले जाइएगा ऊपर, है ना, तो ये भी नहीं है। यानी कि चबाना जो इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा कि अनैच्छिक क्रिया नहीं है, यानी कि ऐच्छिक क्रिया कौन है, अनैच्छिक क्रिया नहीं है, ये प्रश्न पूछा गया है, तो आपको ऑप्शन डी होने चाहिए। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला जो प्रश्न है वह प्रश्न कह रहा है कि प्राकृतिक रबर निम्नलिखित में किसका बहुलक होता है। देखिए प्राकृतिक जो रबर होता है वह आइसोप्रीन का बहुलक होता है, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ओके चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। कह रहा है कि देखिए सीए का परमाणु क्रमांक कितना होता है, यानी कि सीए सीए का परमाणु क्रमांक कितना होता है, यानी कि 20 होता है आपका, कैल्शियम 20 होता है, यानी कि ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी नंबर हो जाएगा। अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक संसाधन है, कौन जो है प्राकृतिक संसाधन है, तो देखिए वायु भी है, जल भी है, मृदा भी है, यानी कि इनमें से सही होगा, सभी होगा, यानी कि ऑप्शन डी नंबर जो होगा इसके बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा कि इनमें से सभी। अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं तो अगला नंबर जो प्रश्न है वह प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन बूझा हुआ चूना है। देखिए बूझा हुआ चूना और एक होता है बिना बूझा हुआ चूना, तो बूझा हुआ चूना का बात करते क्या हो जाएगा, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस। चलिए मिला दीजिए कितना सही किए हैं। चलिए अगला प्रश्न है कि लेंस की क्षमता जो होती है वो क्या होती है। देखिए लेंस की क्षमता की बात करें तो फोकस के व्युत्क्रम होती है, यानी कि वन बट्टे एफ हो जाएगी, ठीक है, यानी कि पी बराबर वन बट्टे एफ हो जाएगी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगी सी नंबर। अगला नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला नंबर देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि नेत्र में किस वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है, ने, आ, सॉरी नेत्र में किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है। तो देखिए नेत्र में जो होगी वो वास्तविक बनता है, उल्टा बनता है और छोटा बनता है नेत्र में, यानी कि आंख में, तो ऑप्शन सी नंबर हो जाएगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। देखिए अगला नंबर जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है, देखिए पेज थोड़ा अच्छे से नहीं खींच करके भेजे हुए थे स्टूडेंट लेकर के, तो यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन पढ़ देते हैं कि वोल्ट बराबर होता है, मतलब वोल्ट जो है किसके बराबर होता है, तो वोल्ट जो बराबर होता है वह जूल प्रति कूलम के बराबर होता है, यानी कि ऑप्शन जो होगा वह बी नंबर जो होगा वह बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्या होगा, जूल प्रति कूलम के बराबर होती है। अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि विद्युत घंटी विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करती है, तो विद्युत घंटी जो होती है वो चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है, यानी कि ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। पहले भी आपको बताया कि जो विद्युत घंटी दी हुई होगी तो उसमें चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करेगी, किसमें, विद्युत घंटी चुंबकीय प्रभाव पर कार्य करती है। चलिए अगला जो प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है इकतालीस नंबर प्रश्न की ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका प्रायः किसका उपयोग करते हैं। ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिका जो है किसका प्रयोग करता है, तो ऊर्जा देखिए ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए कोशिका, तो मान लीजिए वो तो ग्लूकोज होगा, ग्लूकोज हमारे शरीर में बनता है तो उन्हें विखंडन उसका जब टूटता है ग्लूकोज के रूप में जब हमें मिलता है तो हमें ऊर्जा एनर्जी मिलती है, तो यानी कि इसका आंसर क्या हो जाना चाहिए, ए होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन ए ही होगा। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला नंबर देखिए प्रश्न है बहुत अच्छा है और आपको साफ साफ अब दिखेगा, कह रहा है कि ईस्ट में कैसा जनन होता है, जो ईस्ट होता है ईस्ट में कैसा जनन होता है, तो देखिए ईस्ट में जो होता है मुकुलन द्वारा होता है, मुकुलन द्वारा जनन होता है ईस्ट में, ठीक है, ईस्ट में कैसा होता है, मुकुलन द्वारा होता है। और अगर अमीबा में बात करें, अमीबा पूछा जाता है तो अमीबा में बात करें तो विखंडन के द्वारा होता है, क्योंकि वो टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, विखंडन के द्वारा होता है अमीबा में, लेकिन ईस्ट पूछ रहा है तो मुकुलन के द्वारा होगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न कह रहा है कि विकासीय दृष्टि से हमारी समानता किससे अधिक मिलती है। विकासीय दृष्टि की यदि हम बात करते हैं तो विकासीय दृष्टि हमारी चिंपांजी बंदर से मिलती है, यानी कि ऑप्शन बी नंबर जो होगा बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्या होगा, चिंपैंजी बंदर होगा। अगले नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला नंबर जो क्वेश्चन है कह रहा है कि तापमान, वर्षा तथा पवन पर्यावरण के कैसे कारक हैं। तो देखिए तापमान, वर्षा तथा पर्यावरण जो है वह एक प्रकार की ये भौतिक कारक है, यानी कि ऑप्शन जो होगा वह बी नंबर से होगा, ये एक प्रकार की भौतिक कारक है। चलिए अगले नंबर प्रश्न की बात करते हैं। अगला नंबर जो प्रश्न है वो कह रहा है कि अपच के उपचार के लिए निम्नलिखित में से किस औषधि का उपयोग किया जाता है। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग ये, ये क्वेश्चन है, कह रहा है कि अपच के उपचार के लिए किसका, किस औषधि का उपयोग किया। वैसे तो हम लोग जानते हैं एंटासिड का प्रयोग करते हैं, लेकिन एंटासिड यहाँ पे लिखा नहीं गया है, तो लिखा नहीं गया इसका आपको हिंदी में रूप, रूप दे दिया गया, मतलब कि ऑप्शन दिया गया है, तो हिंदी में आपका इसका होता है प्रति अम्ल, यानी कि ऑप्शन सी नंबर होगा। तो ध्यान रहे कि एंटासिड दिया हो तो एंटासिड पे क्लिक करेंगे, अगर एंटासिड नहीं दिया होता है तो प्रति अम्ल पे क्लिक करेंगे, तो आप प्रति अम्ल पे टिक कीजिएगा। अगला नंबर क्वेश्चन, अगला नंबर जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा पदार्थ ऑक्सीजन से संयोग नहीं कर पाता है। ऑक्सीजन से संयोग नहीं कर पाता है, कौन नहीं कर पाता है, तो देखिए सोना जो है ऑक्सीजन से कभी भी संयोग नहीं करता है, सोना होगा, यानी कि ऑप्शन बी नंबर, सोना सोने वाला नहीं, सोना यानी गोल्ड, गोल्ड वाला। चलिए आगे बात करते हैं अगले प्रश्न की। तो अगला देखिए प्रश्न कह रहा है कि आहर और पाइन निम्नलिखित में से किस राज्य की जो है वह संचयन व्यवस्था है। फिर उत्तर की हम बात करते हैं तो इसका उत्तर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, बिहार में होता है। क्या होता है? आहार तथा पानी निम्नलिखित किस राज्य की संचयन व्यवस्था है, जल संचयन की व्यवस्था है, तो बिहार में है। और इस क्वेश्चन पे हमको थोड़ी सी डाउट हो गई थी, तो डाउट को क्लियर करने के लिए हम आपके बुक निकाले, साइंस के साइंस के बुक निकाल करके हमने 309 नंबर पेज में जब देखा तो 309 नंबर पेज में ये दी गई थी। इसलिए कहते हैं कि नौ, आपको एक एक लाइन पढ़ना होगा तो ही जाकर के आपके क्वेश्चन को सॉल्व हो पाएगी। लेकिन हमने जो है अपने द्वारा टाइप करके क्वेश्चन को ढूंढ ढूंढ करके बहुत बढ़िया आपको सीरीज चला रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, जिससे कि परेशानी नहीं होगी, बुक भी नहीं पढ़ना पड़ेगा, सभी आपका बुक का निचोड़ हम पढ़ा दे रहे हैं। इसलिए बार बार कहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को कीजिए, पढ़ाई कीजिए किसी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से, ताकि आप एग्जाम में बढ़िया कर पाइए। तो सेंटअप एग्जाम का था पेपर, आपने देखा कि कैसा परीक्षा में आपका क्वेश्चन रह रहा है, इसी प्रकार से बोर्ड एग्जाम में रहेगी। तो देख रहे हैं कि आप कहाँ से उठाए गए हैं, तो एक बार 309 नंबर पेज से, वो अभी लास्ट जो पैराग्राफ नीचे दिया गया है 309 नंबर पेज को, उस पैराग्राफ को पढ़िएगा ना तो ये मिल जाएगी, तो आपका आंसर बिहार होगा इसका, है ना। तो यहाँ यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो यहाँ यहाँ से हमने तो पहले ही ढूंढ ढूंढ कर क्वेश्चन और ज़बरदस्त तरीके से क्वेश्चन पढ़ा बता रहे हैं, जिससे कि आपको दिक्कत नहीं होगी। आगे बात करते हैं आ, अंतिम नंबर प्रश्न। तो देखिए अंतिम नंबर जो प्रश्न है कह रहा है कि C F C C F C का व्यापक उपयोग किया जाता है, मतलब कहाँ पे किया जाता है? तो देखिए इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी नंबर के रेफ्रिजरेटरों में किया जाता है। किसमें किया जाता है? रेफ्रिजरेटरों में किया जाता है, यानी कि ऑप्शन बी नंबर हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न है और सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में देखिए क्या पूछा जा रहा है कि वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में क्या अंतर है, हमने आपको पहले ही बता दिया है। हमारा अगर आप वीडियो देखे होंगे तो उसमें हम, हमने आपको बता दिया है, और वीडियो देख लीजिएगा जरूर कि वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में क्या अंतर है। हम सब्जेक्टिव टाइप में प्रश्न आपको बता रहा है, क्योंकि कोई भी यूट्यूब चैनल पर नहीं पढ़ाई जा रही होगी सब्जेक्टिव, लेकिन एक एक चीज़ आपको पढ़ाया जा रहा है, तो ये क्वेश्चन हम बता दिए हैं पहले ही। ठीक है, आगे कह रहा है कि लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं, इसका मात्रक होता है वह क्या होता है, ये लिखिए। ये सारी चीज़ें हम बता रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, तो दिक्कत आपको नहीं होगी। आगे कह रहा है कि स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी क्या है, स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम जो दूरी होती है पच्चीस सेंटीमीटर होती है, आपको पता है, तो आप लिख दीजिएगा आसानी से, है ना। आगे क्वेश्चन है कि पादप में भोजन का वहन एवं स्थानांतरण कैसे होता है, इसके बारे में हर चीज़ हम आपको बता रहे हैं। तो ये क्वेश्चन तो आपको मिला हुआ था, सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न ये आप पढ़, पढ़ लिए होंगे, क्वेश्चन को देख लिए होंगे। इस सबका आंसर जो होगा हम आपको फिर से आपको अपलोड कर देंगे। और हमारे सब्जेक्टिव पार्ट यदि आप देख रहे होंगे तो सब्जेक्टिव पार्ट में ये सारी क्वेश्चन हमको हम आपको जो है उसमें आपको सब्जेक्टिव टाइप प्रश्न में आपको बता देंगे, तो कोई परेशानी नहीं होगी। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जब भी आपको क्लास लेते हैं तो क्लास लीजिए, लगभग आठ बजे आपकी क्लास चल रही है, लेकिन जुड़े रहिएगा। कभी कभी समय को परिवर्तित भी कर दिया जाता है, तो आप बने रहिए, क्लास को लेते रहिए। आगे जो भी सब्जेक्ट है उसका भी आपको आंसर किया हम आपको बता देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को वीडियो देखने के लिए। जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों में इसे शेयर कर दीजिए।